मैं केंद्रे मंत्री हूँ इस राजे से, इस राजे में रेप हुआ हैं, अगर हिम्मद हैं, तो आप इस्तिपादी दीज़ें, मैं भी इस्तिपाद देदूगा आपके साथ, केंद्रे मंत्री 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 मांग लिया यहालोपी का रेजिनेशन मांग लिया सब का मुझा इस कारण से इसको पता नहीं तो उनकी दिमागी हलत कैसी है इस पे मुझे लगता है मेडिकल की मैं को सोचना जाए कि मैं केंद्रे मंत्री हुए इस राजे से इस राजे में रेफ हुआ है अगर हिम्मद है तो आप इस्तिपादी दिजा मैं भी इस्तिपाद देदूगा आपके साथ केंद्र मंत्री मंदेल से संदीब गोशको ममत्री मंत्री मंत्री बचा रही है और एक के बाद एक उनका एपर्मेंट भी हुआ है जब आज ही करके प्रिसिपल के पध से हटाया गया तो अब उन्हें नेशनल मेडिकल कॉलेज भेजा रहे नेशनल मेडिकल कॉलेज में छातbles ने उनको घुसते नहीं द जिसके खिलाब सबसे ज़्यादा आरोब है उसको बचाने के लिए किनो मुल कॉंग्रेस पूरी तरीके से लगी हुई लेकिए विनीद गोयल का रेजिगनेशन हम पहले से ही मांग कर रहे हैं अब ही डॉक्टर औरगनेशन जो है जुनिया डॉक्टर सो भी मांग कर रहे हैं तो बिनीद गोयल को इमीडियेट हटाना चाहिए बिनीद गोयल का रेजिगनेशन हो सकता क्योंकि वो पॉलिटिकल लीडर नहीं है उसको ममतामेनर जी को चाहिए के उनको हटा देना चाहिए और ममतामेनर जी के से हमारा सवाल है कि क्या बिनीद गोयल के उपर अपना इतना मोहो के हुए कि उनको आप बाल भी आप चाच नहीं कर पा रहें केस की केस के तरफ पुरे बंगाल हम ही सिप नहीं पुरे बंगाल इसके उपर दिष्ठी जमाय बैटा हुआ है क्योंकि ये बंगाल की आगे आने वाले राज़निती बंगाल की जनता की सिरुक्षा सब के उपर ये केस का जो भाडिक टाएगा वो निर्वर करेगा इसलिए जनता इस आस पर बैठी हुई है कि सुप्रीम पूर्ट से जनता को जस्टिस मुलेगा और ममताबनर जी के पैसे से कबिल सिब्बल जैसे बरे-बरे जो लॉयर घरे होते हैं इनके दवाओं में बंगाल की जनता के साथ कोई इंजस्टिस ना हो